दोस्तों laptops कितने तरीके के लेने चाहिए, कौन कौन से laptops लेने चाहिए, laptop बाइंग गाइड बहुत सारी बनी हुई है इंटरनेट पे, इसके बारे में सब बात करते हैं, लेकिन कौन से laptops नहीं लेने चाहिए इस टॉपिक के ऊपर बहुत कम लोग बात करते हैं। तो मैंने सोचा इसके ऊपर एक बढ़िया सी वीडियो बनाई जाए, आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। जो जो नए नए लोग हैं laptop के इकोसिस्टम में अपना फर्स्ट laptop लेने वाले हैं या फिर अपना कोई laptop स्विच करने वाले हैं, कोई अच्छी डील उनको मिल गई है, तो ऐसे में कौन से laptops आपको 100% अवॉइड करने हैं, इस वीडियो के एंड तक आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। सीन ऐसा है ना कि आज की डेट में laptop लेना अपने आप में एक बहुत टेढ़ी खीर हो गई है। जितने लोग लेने जाते हैं उससे ज्यादा आजकल बेचने वाले बैठे हुए हैं, तो हर कोई अपना ना औजार लेके बैठा हुआ है आपका काटने के लिए। क्या कटेगा समझ गए ना, जेब कह रहा हूं भाई, क्या समझ रहे हो। सबसे पहली चीज है touch screen. Touch screen laptops बहुत सारे मार्केट में आ रहे हैं, अलग अलग ब्रांड्स के बहुत अलग अलग प्राइस वेरिएंट्स पे आ रहे हैं, लेकिन क्या आज तक आपने कोई सबसे ज्यादा सक्सेसफुल ऐसा laptop देखा है जिसके अंदर टच स्क्रीन हो? ओवर टाइम अगर आप टच screen laptops के रिव्यूज देखोगे ना तो वो ज्यादातर नेगेटिव ही आते हैं सब लोगों की तरफ से। हिंजेस का इशू टच screen laptops में काफी ज्यादा कॉमन रहता है एंड ये वाले जो हिंज लगे होते हैं ना 360 laptops में, वो काफी महंगे भी होते हैं। पहले तो इनकी इतनी ज्यादा केयर करो कि भैया बच्चा सा हो अपना, एंड उसके बाद इतना ज्यादा प्रैक्टिकल भी नहीं होते यूसेज करने में। आजकल जमाना थिन एंड लाइट laptops का चल रहा है, लेकिन जहां पे टच स्क्रीन ऐड हो जाती है किसी भी laptop में या 360 वाला सिस्टम ऐड हो जाता है, तो वहां पे वो laptop ऑटोमेटिकली थोड़ा सा वेट भी गेन कर लेता है एंड थोड़ा सा बल्कि भी हो जाता है। मोरओवर आप जितना पैसा ज्यादा दे रहे होते हो टच स्क्रीन का, अगर आप वो टच स्क्रीन ना लेके नॉर्मल स्क्रीन ले लो तो वो पैसा दूसरी जगहों पे बढ़िया तरीके से एडजस्ट हो जाता है, इन्वेस्ट हो जाता है। जैसे कि बेटर रैम आपको मिल सकती है, ज्यादा रैम लग जाएगी, सीपीयू बेटर हो जाएगा, इवन जीपीयू भी एड ऑन कर सकते हो, बिल्ड क्वालिटी, बहुत सारी अलग अलग चीजें होती हैं। आप अपनी प्रेफरेंस को सेट करो कि आपको अगर टच स्क्रीन नहीं चाहिए तो उसके अगेंस्ट में आप क्या क्या ऑप्शंस ज्यादा चाहते हो, अगर आपका एक पर्टिकुलर बजट है जो कि टच screen laptop के अंदर आ रहा है तो। सेकंड चीज है एसएसडी की हाई। लोगों में ना एसएसडी का भूत सवार है और ये भूत मतलब काफी टाइम से चल रहा है। अब जब laptops को सर्च करने या फिर लेने के लिए बैठते हैं तो उस टाइम पे सबको पता होता है, चाहे वो सेलर्स हो, ऑनलाइन वाले, ऑफलाइन वाले, चाहे बायर हो, सबको पता है कि एसएसडी तो यहाँ पे मस्त हो जाएगी अब। लेकिन सेलर्स भी काफी ज्यादा होशियार हैं भाई, उनको मालूम है कि आपको एसएसडी चाहिए। तो कुछ कुछ केसेस में क्या होता है, कुछ कुछ ऑफलाइन सेलर्स भी ऐसे कर सकते हैं, करते हैं या कर सकते हैं, मतलब समझ रहे हो ना, कि कोई पुराना मॉडल उठाया, उसके अंदर से हार्ड ड्राइव निकाली, एसएसडी का साटा वाली लगा दी एंड आपको फुल रेट पे एमआरपी पे बेच दिया। एमआरपी पे नहीं लोगे, थोड़ा सा डिस्काउंट ले लोगे, उसमें भी वो राजी है जी। बेसिकली आपका एक्चुअल में तूचिया कट जाता है। हाँ हाँ, मैंने तूचिया बोला। बेसिकली एसएसडी लगाना जरूरी तो है, लेकिन हमको ये देखना होता है कि एसएसडी कौन सी वाली लगा रहे हैं। एसएसडी भी ना अलग अलग कैटेगरीज की आती है। ये अगर आप एक बिगिनर हो laptops की लाइन में तो शायद आपको ये दुकानदार ना बताए, आपको अपनी रिसर्च करनी पड़ेगी अपने पैसे बचाने के लिए कि एसएसडी यहाँ पे 3-4 अलग अलग तरीके की होती है। एक नॉर्मल साटा होती है, then एक M.2 NVMe होती है। इसके अंदर भी कौन सी कैटेगरी वाली आपको मिल रही है SSD, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना पैसा किसी laptop का पे करना है। इवन अगर आप एक नॉर्मल हार्ड ड्राइव वाला भी laptop ले लो एंड अलग से बाहर से SSD लगा लो, तो काफी सारे केसेस में ये बाहर से लेने वाला सिस्टम कि ऑनलाइन आपने SSD मंगा ली एंड सीधा इंसर्ट कर ली, वो ज्यादा सस्ता पड़ेगा रेदर देन कि आप एक महंगा laptop ले रहे हो जिसके अंदर प्री इंस्टॉल्ड SSD मिल रही है। तो इंस्टेड ये कि आप सिर्फ SSD को दिमाग में रख रहे हो कि हमको इस laptop में SSD मिल रही है, आप उसकी डिटेल्स में, डिस्क्रिप्शन में, स्पेक शीट में ये जरूर चेक करो कि SSD जो है वो हमको मिल कौन सी रही है, कितने जीबी की है, एंड अगर आप उसको हार्ड ड्राइव वाले मॉडल के साथ ले रहे हो, अलग से SSD purchase कर ले हो, तो आपको क्या डील निकल के आ रही है। 90% ऑफ the cases में आप पैसा बचा लोगे अगर आप एक नॉर्मल हार्ड ड्राइव वाला laptop लेके अलग से SSD लगवाते हो तो। वैसे ये बात भी ना सिर्फ उनके लिए एप्लीकेबल होगी जो बहुत ही ज्यादा करंट जनरेशन के laptops नहीं बल्कि 1-2 साल पुराने वाले मॉडल्स लेते हैं, जैसे कि i3 11 generation, i3 12 generation भी अब तो पुराना ही हो गया क्योंकि 13 आ गया है, तो इनके ऊपर ज्यादा एप्लीकेबल रहेगी क्योंकि SSD इन्हीं के अंदर प्री इंस्टॉल्ड आ रही है। इससे पहले वालों में तो तब में HDD लग के आ रही थी। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे ओल्ड laptop. पुराने laptop से मेरा मतलब है कि आप कौन सी जनरेशन का laptop ले रहे हो। करंट का जैसे मैंने बताया कि इंटेल के 13 जनरेशन ऑन the way है, आने वाले हैं कुछ 2-4 महीने के अंदर। अब यहाँ पे अगर आप बहुत ज्यादा पुरानी जनरेशन का laptop ले रहे हो जैसे कि 9th generation, 10th generation, तो ये एक ना ड्रॉबैक है, आपको इस तरीके के laptops नहीं लेने हैं। इसका ना एक काफी मेजर रीजन है, वो भी समझाता हूं। अब देखो यहाँ पे ना रिटेलर या ऑनलाइन सेलर के पास स्टॉक है, लेट से 2020 का भी है एंड then 2021 तक उसके पास कुछ स्टॉक बच गया, 2021 में कंपनी ने नया मॉडल निकाल दिया, न्यू जनरेशन जी 2021 मॉडल, एंड ऐसे ही रिपीट हो जाता है, अगले साल पे 2022 का एक न्यू मॉडल आ गया। अब सेलर के पास तीनों वेरिएंट हैं, 2020, 2021, 2022। उसको सबसे ज्यादा प्रॉफिट किस में मिलेगा? अगर वो आपको पुराना वर्जन करंट रेट के अंदर बेच दे। एंड सबसे ज्यादा नुकसान किसका होगा? आपका, क्योंकि आप पूरे पैसे दे रहे हो एंड 2 साल पुराना मॉडल ले रहे हो। तो आपको ऐसा कोई laptop नहीं लेना है कि अगर वो 2 साल या 1 साल पुराना वाला मॉडल दे रहा है, उसके सामने नया वर्जन भी अवेलेबल है, अनटिल एंड अनलेस वो डीप डिस्काउंट्स पे अवेलेबल हो। अगर आपको वैल्यू फॉर मनी पूरी लग रही है कि हाँ भाई पिछले साल का मॉडल है एंड वारंटी वगैरह तो सब ब्रांड न्यू है तो मिल ही रही है, लेकिन उस पर प्राइसिंग 10,000 रुपए कम है, 8,000 रुपए कम है, तो समझ में आता है कि एक 40-50 हजार के laptop आपको 10-10 हजार रुपए कम में मिल रहा है अगर एक साल पुराना ले रहे हो। लेकिन अगर सिर्फ मार्जिनल डिस्काउंट है कि 2,000 का डिस्काउंट है, 2,500 का डिस्काउंट है पिछले साल के मॉडल पे, तो मैं डेफिनेटली बोलूंगा कि आपको वो laptop नहीं लेना है। नेक्स्ट कैटेगरी जो आपको नहीं लेनी है या अवॉइड कर सकते हो तो कर लेना, वो है रिफर्बिश्ड laptops. रिफर्बिश्ड में क्या सीन है ना कि लोगों का एक बिलीफ बना हुआ है कि भाई ब्रांड से मिल रहा है हमको, वारंटी मिल रही है 6 महीने की, तो बढ़िया ही चीज निकलेगी अंदर, भाई अनयूज्ड अनटच्ड बिल्कुल पीस निकलेगा। लेकिन सारे केसेस में ऐसा नहीं होता। अनटिल एंड अनलेस आपको एक ऐसी डील मिल रही हो रिफर्बिश्ड में जो आपको आपने सोची भी नहीं हो, तब तक आप रिफर्बिश्ड की तरफ देखो भी मत। मेरे हिसाब से नया laptop लोगे ना तो ही बेहतर रहेगा, क्योंकि हमको वहां पे कुछ नहीं पता भाई, ओरिजिनल रैम निकाल के लोकल लगा दी हो, हार्ड ड्राइव वहां पे स्वैप हो गई हो, कोई ब्रांड अच्छी वाली ब्रांड की लग के आई हो, let's say Samsung की लग के आई थी, वो तो निकाल ली एंड कोई सस्ती सी दूसरी लगा दी। अब आपको स्पेसिफिकेशन तो उतने ही मिल रहे हैं, लेकिन अंदर क्वालिटी ऑफ मटेरियल्स डिग्रेड हो गए। एंड क्योंकि आप उसको खोलने तो वाले नहीं हो चेक करने के लिए, तो यहाँ पे आपको वारंटी भी मिल दे रहा है वो सामने वाला 6 महीने। अब 6 महीने तक आपके laptop में कुछ बिगड़ा नहीं, पता पड़ा 2-4 महीने बाद कुछ गड़बड़ हुई एंड आप पता चल रहा है कि जी अंदर लोकल माल लगा हुआ था, तो वारंटी खत्म हो गई। बेसिकली हार्ड ड्राइव या फिर अगर रैम कोई स्वैप करता है ना आपके पुराने या रिफर्बिश्ड वाले मॉडल के अंदर, तो उससे आपके laptop की परफॉर्मेंस के ऊपर डिफरेंस आ सकता है। Let's say 8 GB RAM बोली है तो 8 GB RAM तो ठीक है, चाहे सैमसंग की लगाओ, चाहे तोशिबा की लगाओ, चाहे ए डाटा की लगाओ, किसी भी लगाओ, लेकिन पता पड़ा कि आपको 3200 मेगाहर्ट्ज वाली मिल रही थी, वो काट के 2400 मेगाहर्ट्ज वाली लगा दी, आपके laptop की परफॉर्मेंस तो वैसे ही डिक्रीज हो गई। एंड वहीं पे अगर हार्ड ड्राइव है तो एक 9600 RPM वाली हटा के 5600 RPM वाली हार्ड ड्राइव लगा दी, नुकसान आपका ये भाई, सामने वाला कमाने बैठा है, ये जरूर देख लेना। एंड ये तो काफी ऐसी चीजें हैं जो नोटिस में आ जाती हैं, और भी काफी सारी चीजें हो सकती हैं, जैसे कि अंदर वाईफाई कार्ड होता है, काफी सारे laptops में वो डिटैचेबल होता है, एंड ऐसे बहुत सारी चीजें हैं यार, मतलब अवॉइड कर सकते हो तो कर लेना। नेक्स्ट चीज है एक्सपैंडेबल रैम। इस चीज पे ना स्पेसिफिकली बहुत कम लोग ध्यान देते हैं, क्योंकि जब नया laptop लेना होता है ना तब दिमाग में ये तो होता है कि कितनी रैम वाला laptop लेना है, 8 GB 16 GB, लेकिन ये ध्यान नहीं रहता कि आज से 1 साल बाद, 2 साल बाद, 3 साल बाद मुझे अपग्रेड करने पड़ा तो क्या वो laptop सपोर्ट कर भी रहा है अपग्रेडेबिलिटी या फिर नहीं। कुछ कुछ बजट laptops में कंपनीज क्या कर रही हैं कि सस्ता तो दे रही हैं, आपकी निगाह बढ़िया तरीके से जा रही है, आप खरीद भी रहे हो, लेकिन उसके अंदर अपग्रेडेबिलिटी नहीं है। या तो रैम उसके ऊपर सोल्डर्ड कर दी है या फिर उसके ऊपर एक ही स्लॉट दिया है जो कि ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है। इसी तरीके से SSD की भी अपग्रेडेबिलिटी चेक करनी होती है कि भाई कहां तक मैक्सिमम ये सपोर्ट करेगा, जो भी कंपनी हमको मदरबोर्ड लगा के दे रही है, जो भी चिपसेट लगा हुआ है, वो कितना हाई लेवल तक सपोर्ट करेगा। अगर अपग्रेडेबिलिटी नहीं है तो वो laptop मेरे हिसाब से बिल्कुल बेकार है। अगर आपका कुछ भी इशू आना स्टार्ट हो गया ना, कोई प्रोग्राम लैग करना स्टार्ट हो गया, कोई सॉफ्टवेयर स्लो पड़ना स्टार्ट हो गया, आपका laptop जी डेड है। उसके बाद आप सिर्फ उसको बेसिक टास्क के लिए यूज कर पाओगे, अपग्रेड करके अपने सॉफ्टवेयर को रन नहीं करोगे, इनफैक्ट बेचना पड़ जाएगा आपको अपना laptop. अगली चीज है ग्राफिक कार्ड। यहाँ पे दो तरीके के ग्राफिक कार्ड होते हैं, इंटीग्रेटेड एंड डेडिकेटेड। ऑब्वियसली आप सबको पता होगा, लेकिन ऑफलाइन मार्केट में ऐसा दुनिया भर का पागल बनाया जाता है ना, अगर इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड है उसको डेडिकेटेड बोल के बेच देते हैं जी इसके अंदर तो रेडियन इतने जीबी का ग्राफिक कार्ड है, मतलब दुनिया भर का तूचिया बनाते हैं दिन भर। जो थोड़ा सा नया है इस सीन में, तो इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड ना बिल्कुल चालू वाला ग्राफिक कार्ड होता है, मतलब ऐसे समझ लो धमाल मूवी में प्लेन का इंजन था ना, वैसा ही। वहीं पर dedicated graphic card high level की चीजें सपोर्ट कर सकता है, जैसे कि आपकी गेमिंग हो गई, एडिटिंग हो गई, वीडियो एडिटिंग, आपकी ग्राफिक डिजाइनिंग। इंटीग्रेटेड वाला जो ग्राफिक कार्ड होता है वो आपके छोटे मोटे बेसिक टास्क करवा देता है एंड साथ में आपके माइनर जो वीडियोस के सारे काम होते हैं या डिस्प्लेस के सारे काम होते हैं वो थोड़े से अच्छे करवा देता है। अगर आपको ग्राफिक इंटेंसिव की नीड है अपने पूरे डेली के टास्क में जिसके लिए आप laptop ले रहे हो, तो आपको ये ध्यान देना है कि उसके अंदर डेडिकेटेड जीपीयू लगाओ, ना कि इंटीग्रेटेड। एंड वाइस वर्सा, अगर आपको ज्यादा ग्राफिक का काम नहीं है तो आप डेडिकेटेड कार्ड के लिए एक्स्ट्रा पे मत करो, यहाँ पे आप अपने पैसे बचा सकते हो। एंड ऐसे laptop मत लेना भाई जो दुकानदार बोले ना कि ये डेडिकेटेड लगा हुआ है और इसके अंदर 25,000 का हम आपको दे रहे हैं, सिर्फ आपकी शक्ल के ऊपर है।
लास्ट चीज है यहाँ पे इंटरनल डिटेल्स। Let's say अगर आप कोई एक ऐसा पुराना laptop ले रहे हो, अपने फ्रेंड आपका कोई बेच रहा है, आप उसका laptop ले रहे हो एंड आपको भाई आपसदारी अच्छी है, वो भी झूठ नहीं बोल रहा है एंड आप भी उसका laptop में इंटरेस्टेड हो एंड डील भी अच्छी क्रैक हो जाती है, आपने उसका laptop ले लिया एंड आपको पता है कि भाई ये अपग्रेडेबिलिटी भी है, क्वालिटी भी सही है, जनरेशन भी आपको पता है, सब चीज पता है। लेकिन आपको यहाँ पे एक काम ये करना होगा कि जो उसके मदरबोर्ड का मॉडल नंबर है, जो सीपीयू उसके साथ उन्होंने लगाया हुआ है, जो पेयरिंग करी हुई है, ये आप जैसे ही इंटरनेट पर डालोगे कि ये वाला मदरबोर्ड है एंड ये सीपीयू है, तो आपको बाकी की चीजें पता चल के आ जाएंगी कि भाई ये मदरबोर्ड जो है ना ये कहां तक अपग्रेडेबिलिटी सपोर्ट करता है। ऐसा भी हो सकता है कि भाई आपको लग रहा हो अपग्रेडेबल मदरबोर्ड है, उसने फ्रेंड ने ऑलरेडी 16 GB RAM लगा रखी हो, आप सोच रहे हो 32 लगा लोगे, लेकिन जब आप चेक करोगे तो आपको पता चलेगा कि 16 GB से ऊपर आप जा ही नहीं सकते। तो ऐसा ना हो कि आपने कोई चीज खरीद ली बिना चेक करे देखे एंड उसके बाद जब अपग्रेड करने बैठे तो जी हुआ नहीं, दिमाग हो गया पंचर एंड उसके बाद बस खर्चा और लड़ाइयां। तो बेटर है ऐसे laptop मत लेना, अगर लो तो बहुत सोच समझ के चेक करके लेना। तो ये कुछ थे सारे laptop के ऐसे हाईलाइट पॉइंट्स जो आपको चेक करने हैं लेने से पहले, या फिर ऐसे laptop बिल्कुल मत ही लो तो ज्यादा अच्छा है। आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है ऑफलाइन मार्केट में, मतलब काटा है कि नहीं काटा है, मतलब दुकानदार झूठ बोलते हैं कि नहीं बोलते, आपको क्या लगता है नीचे मुझे कमेंट करके बताना। चलो फिर stay safe, stay sarcastic, see ya, good bye.